आज मैं आपके लिए गर्मियों के स्पेशल दूद की रेसिपी लेकर आई हूँ दूद क्या है गुणों का खजाना है क्योंकि इसमें इतने सारे गुण है कि आपकी बॉड़ी और आपकी हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद है और इसे बच्चे बड़े वजुग सभी पी सकते हैं और इसकी तासीर बहुत ठंडी है आपको अगर गर्मियों में थकान, कमजोरी, माइगरेन, सर्वाइकल जैसी प्रॉब्लम्स आती हैं 5 मखाने डाल देंगे, 5 किश्मिष, 5 काजू डाल देंगे और 5 ही इसमें चुवारे डाल देंगे अगर आपके पास चुवारे नहीं है तो यहाँ पर आप खजूर का भी यूज़ कर सकते हैं दो अंजीर डाल देंगे साथ ही एक बड़ा चमच पॉपी सीर्स यानि की खस-खस के दाने डाल देंगे और साथ ही इसमें हरी लाइची डाल देंगे दो फ्लेवर के लिए ये बहुत बढ़िया फ्लेवर देंगी आपको लग रहा होगा कि ड्राइफूट तो बहुत जादा गरम होते हैं इंकी तासीर गरम होती है लेकिन अगर आप इन ड्राइफूट को भिगौ और इन्से इस इस पहले हम भिगू देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे डख करके तकरीबन 4-5 घंटे आप फ्रिज में लग दें या फिर अगर आप जल्दी में हैं तो आप इसे गरम पानी में आदे घंटे के लिए भीगो कर रख देंगे तो भी ड्राइफूट अच्छे से फूल जाते हैं और अगर आप खजूर डाल रहे हैं तो खजूर के बीजा पहले से निकाल कर ही इसमें डाल दीजे और अब इसका एक्स्ट्रा पानी हम सारा निकाल देंगे ये देखिए हमने इसे चान लिया है और अब इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और अभी हम इसे पहले ऐसे ही ग्राइन करेंगे यह देखिए हमने इसे ग्राइन कर लिया है और अब इसमें मैं आधा कप एकदम ठंडा चिल दूद डाल रही हूँ मैं यहाँ पर उबला हुआ और ठंडा दूद यूज़ कर रही हूँ आपके पास घर में कोई भी दूद आता है रेगुलर आप इसमें व दो से तीन आइस क्यूब्स यह द्रैफूट वाले लेंगे और इसमें दूद डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आपका इंस्टेंट ड्रैफूट मिल्कशिक बनके तयार हो जाएगा यह देखिए हमने इसका एकदम फाइन पेस बना लिया है और अब इसमें बचा कुछ नहीं डाला है क्योंकि जो हमने इसमें अंजीर चुआरे और किशमिर डाली थी उसमें नैच्छल स्वीटनेस होती ही है तो मेरे लिए इतनी काफी है अगर आप थोड़ा ज्यादा मीठा जाते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा मिश्री का पाउडर डाल सकते हैं या फ पहले अच्छे से धो कर और दस मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था ताकि बहुत सारा पानी अपने अंदर एब्जॉब कर लेते हैं और जब आप इसमें दूद डालेंगे तो ये काफी देर तक ठंडा रहता है दूद इसमें और इसकी सौंधी सौंधी से तोड़े से कटे हुए पिस्ता, बादाम की कतरन और साथ ही केसर के धागे के साथ ये बहुत बहुत जादा शानदार है फ्रिंट जितना ये रिच लग रहा है जितना देखने में बढ़िया लग रहा है पीने में उससे कहीं जादा टेस्टी है और इसकी न्यूटिशनल व बढ़िया है हमारे घर में भी बच्चे जो है ड्राइफूट नहीं खाते हैं जल्दी से और इस तरीके से भीगा हुआ तो उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद तो इसलिए मैंने इस तरीके से उनके लिए मिल्कशेक बनाया है जो वह एजिली पी लेते हैं और ये उनके आप भी इसे अपनी घर में जरूर ट्राइ करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती हैं तो आपकी अपने चैनल रीटा रोरा रेसिपीज को लाइक सब्सक्राइबर शियर करना बिल्कुल भी न भूलें और आप मुझे कहां से कौन से देश से देखते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ तब तक लिए गुडबाई टेक कियर और थैंक्स वर वाचिंग